और अब बात चुनावों की। Jammu Kashmir में चुनावी शंखनाद हो गया है और चुनावी तैयारियों के बीच कांग्रेस नेता राहुल गांधी और कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे srinagar पहुंचे हैं। rahul gandhi और मल्लिकार्जुन खड़गे विधानसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर कांग्रेस कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करेंगे। इस दौरान rahul gandhi की नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता उमर अब्दुल्ला के साथ भी मुलाकात हो सकती है और दोनों पार्टियों के बीच सीट बंटवारे को लेकर मंथन संभव है। तो सीट बंटवारे को लेकर यहां पर तमाम तैयारियां होंगी और ये बिगुल बज चुका है विधानसभा चुनाव का। Jammu Kashmir में धारा तीन सौ सत्तर हटने के बाद पहली बार विधानसभा चुनाव वहां पर होंगे। तो दो दिन के srinagar दौरे पर हैं rahul gandhi और ऐसे में उनके साथ कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे भी इस वक्त मौजूद हैं और वहां पर हो सकता है कि तमाम नेताओं के साथ जो कि Jammu Kashmir में इस वक्त मौजूद हैं, खासतौर पर नेशनल कॉन्फ्रेंस और PDP, महबूबा मुफ्ती की जो पार्टी है नेशनल कॉन्फ्रेंस, उमर अब्दुल्ला की पार्टी, उनके साथ मुलाकात संभव हो सकती है। और ऐसा भी हो सकता है कि सीट बंटवारे का जो फॉर्मूला है वो तय किया जा सके, क्योंकि यहां पर अब तैयारियां अगर विधानसभा चुनाव की करनी है तो खुद को Jammu Kashmir में मजबूत भी उतना ही करना होगा। तो चुनावी तैयारियों के बीच कांग्रेस के लिए सबसे बड़ी चुनौती गठबंधन को लेकर है। कहा जा रहा है कि rahul gandhi की नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता उमर अब्दुल्ला से मुलाकात हो सकती है, लेकिन देखने वाली बात यह होगी कि क्या rahul gandhi महबूबा मुफ्ती से भी मिलते हैं या फिर नहीं। गठबंधन को लेकर किस पार्टी के साथ कांग्रेस की बात बनेगी, इस पर नजर होगी, क्योंकि लोकसभा चुनाव में PDP और नेशनल कॉन्फ्रेंस के बीच बात नहीं बनी थी और दोनों पार्टियों ने अलग अलग चुनाव लड़ा था। लोकसभा चुनाव में नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस गठबंधन ने मिलकर चुनाव लड़ा था। इस बार क्या होगा ये एक दो दिन में फाइनल होने की उम्मीद है। तो बीजेपी ने तो कह दिया है कि वो चुनाव अकेले लड़ेगी, लेकिन तमाम जो और राजनीतिक दल हैं, जो विपक्ष है, वो पूरी तैयारी कर रहा है Jammu Kashmir में वापसी की। और रिफत अब्दुल्ला इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। रिफत, क्या तैयारियां इस वक्त देखने को मिल रही हैं विधानसभा चुनाव की Jammu Kashmir में? कांग्रेस के rahul gandhi वहां पर पहुंचे हुए, मल्लिकार्जुन खड़गे पहुंचे हुए हैं, कौन कौन सी मुलाकातें आज होनी है?
लग रही हैं, लेकिन जहां तक मैं आपको आज की मीटिंग्स की बात करूं, आप देख सकते हैं कि यहां पर काफ़ी सारे वर्कर्स जो हैं वो पहुंच चुके हैं। मैं दिखाने की कोशिश करूंगा आपको। ये आप देख सकते हैं कितनी भीड़ है उस होटल के बाहर जहां पर rahul gandhi इनसे मिलेंगे। वर्कर्स डिफरेंट एरिया से आए हैं, पार्टी लीडर्स आए हैं, डिस्ट्रिक्ट कमिटीज़ के जो प्रभारी हैं वो यहाँ पे आए हैं और वो rahul gandhi से मिलेंगे। और यहाँ पे बात होगी इलेक्शंस को लेके और इलेक्शंस में क्या तैयारी है कांग्रेस की, उस पर बात होगी। हालांकि अलायंस की जिस तरीके से आप बात कर रहे थे, अभी ये कह पाना मुश्किल है कि क्या तीन पार्टीज की अलायंस होगी, यानी PDP, Congress और नेशनल कॉन्फ्रेंस की, या खाली कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस की अलायंस होगी। हालांकि नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस की अलायंस टाई लग रही है, लेकिन शायद PDP के साथ ये तीन पार्टियों की अलायंस मुश्किल लग रही है, लेकिन फिलहाल यहाँ पे वर्कर्स आए हैं, लीडर्स आए हैं जो rahul gandhi से मिलेंगे और rahul gandhi के साथ इंटरैक्ट करेंगे।
जी
आज ही एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो सकती है जिसमें यह बताया जाएगा कि Congress ने अभी तक यहाँ पे क्या कुछ देखा। और आज ही rahul gandhi जम्मू पहुंचेंगे अपने दौरे पे और वहां पे भी वो अपने पार्टी वर्करों और लीडरों से मिलेंगे। जी,
तो तैयारियां देख रहे हैं आप किस तरीके से Jammu Kashmir में हो रही हैं और कोशिश की जाएगी कि महबूबा मुफ्ती मान जाएं। Jammu Kashmir के Congress नेता तारिक हमीद का यही कहना है कि rahul gandhi और नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेताओं के बीच अब तक गठबंधन को लेकर कोई चर्चा नहीं हुई है।
इस वक्त हमारे साथ हैं जे के पी सी सी के नए प्रेसिडेंट करा साहब। rahul gandhi साहब का दौरा किस चीज से मुतल्लिक है?
अपने पार्टी से मुतल्लिक है। वो उनका ये दौरा जो है, ये इलेक्शन डिक्लेयर होने से पहले ही उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की थी कि मैं जम्मू और srinagar दोनों जगह पे जाके अपने वर्कर्स के साथ बातचीत करना चाहता हूं।
खड़गे साहब भी साथ में है। समझा जा रहा है कि प्री पोल अलायंस से मुतल्लिक बात होगी नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ।
नहीं, समझने को तो बहुत कुछ समझा जा सकता है, ऐसी कोई बात नहीं।
तो कहा जा रहा है कि ऑफ कैमरा होगा और शायद वो उमर अब्दुल्ला और डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला से मिलेंगे। क्या प्री पोल अलायंस से मुतल्लिक बात हो सकती है, पॉसिबिलिटी है?
देखिए, मिलने न मिलने के सियासत में मुख्तलिफ पार्टीज में होने का मतलब ये नहीं है कि कोई ज़ाती दुश्मनी हो तो लिहाजा मुलाकात नहीं हो सकती। इंशाअल्लाह Congress इस बार बहुत अच्छे बेहतर रिजल्ट्स लेके आएगी।
एक्सपेक्ट से बी जे पी का नारा है पचास पार, आपका नारा क्या है?
हमारा कोई नारा नहीं है, उनके न, उनके नारे फेल हो जाते हैं।
मेरा आखिरी सवाल होगा।
वो पचास पार कहते हैं, लेकिन उसका जवाब है उन्होंने चार सौ पार भी कहा था।
फारूक साहब के साथ आप रूल आउट कर रहे हैं मीटिंग को?
मैंने किसी के साथ ना रूल आउट किया ना मैं उसको कह रहा हूं कि हो।
Thank you.